जय हिंद दोस्तों, मैं घनश्याम स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel SSC aspirant study में। तो प्यारे दोस्तों, आज हम करने वाले हैं करंट अफेयर के टॉप थर्टी क्वेश्चंस इस वीडियो में। और प्यारे दोस्तों, ये हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे हम, तो तीन पार्ट बनाए हैं मैंने। ये फर्स्ट पार्ट है वीडियो का और वीडियो का सेकंड पार्ट आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं प्यारे दोस्तों। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए निजी सचिव कौन बने हैं? फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए निजी सचिव कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा विवेक कुमार। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तकनीकी कंपनी इन्फोसिस के एमडी और सीईओ बने हैं। जो तकनीकी कंपनी है इन्फोसिस, उसके एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सलील पारेख। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा सलील पारेख। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट कौन बनी है? भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अभिलाषा बराक। क्या हो जाएगा? अभिलाषा बराक। तो प्यारे दोस्तों, बहुत बेहतरीन वीडियो लेकर के आए आप सभी के लिए, तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कर्नाटक की नई मुख्य सचिव कौन बनी है? कर्नाटक की नई मुख्य सचिव कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा वंदिता शर्मा। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे दोस्तों? वंदिता शर्मा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस 2022 कब मनाया गया है? जो विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस है 2022 में कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा उनतीस मई। ठीक है दोस्तों, तो प्यारे दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैखो त्यौहार 2022 किस राज्य में बनाया गया है? जो बैखो त्यौहार है वो 2022 में किस राज्य में बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा असम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? असम। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2022 कब मनाया गया है? जो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस है 2022 में कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सात जून को। ठीक है दोस्तों, सात जून इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, विश्व साइकिल दिवस 2022 कब मनाया गया? जो विश्व साइकिल दिवस 2022 कब मनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा तीन जून को। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तीन जून। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, यूनियन बैंक ऑफ इंडियन यानी कि यूनियन बैंक ऑफ इंडियन की नई एमडी और सीईओ कौन बनी है? तो क्या है हमारा दोस्तों क्वेश्चन? क्वेश्चन है हमारा यूनियन बैंक ऑफ इंडियन की नई एमडी और सीईओ बनी है, तो कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ए मणिखलाई। ठीक है, ए मणि में खलाई। ठीक है, ए मणि में खलाई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्यारे दोस्तों।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, भारत के सबसे बड़े bank State Bank of India के नए प्रबंधक यानी कि एमडी बने हैं, यानी कि कौन बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा आलोक कुमार चौधरी। तो प्यारे दोस्तों आगे देखते हैं। प्यारे दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप सभी के लिए हम और भी बेहतरीन वीडियो लेकर के आ सकें। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, विश्व पर्यावरण दिवस 2022 कब मनाया गया? अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व पर्यावरण दिवस 2022 कब मनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 5 जून को, ठीक है। उससे अगला क्वेश्चन देखते हैं, आरबीएल बैंक में नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? जो आरबीएल बैंक है जो उसमें नया एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा आर सुब्रमण्य कुमार, ठीक है, आर सुब्रमण्य कुमार। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा राहुल श्रीवास्तव। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? राहुल श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, प्रत्येक सिगरेट पर लिखित चेतावनी पेश करने की योजना शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा कनाडा। जो प्रत्येक सिगरेट पर लिखित चेतावनी पेश करने की योजना शुरू करने वाला पहला देश कौन सा बना है? वो है कनाडा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिर्देशक कौन बने हैं? एसएसबी के नए महानिर्देशक कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा एस एल थोसेन, ठीक है, एस एल थोसेन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, विश्व रक्तदान दिवस 2022 कब मनाया गया है? ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 14 जून। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, कर्नाटक के नए लोकायुक्त कौन बने हैं? अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, कर्नाटक के नए लोकायुक्त कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा B S Patil. B S Patil इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा राजेश गैरा। राजेश गैरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? जो भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंडीगढ़ में। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, वैश्विक पवन दिवस 2022 का कब मनाया गया है? जो वैश्विक पवन दिवस है 2022 में कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 15 जून को। ठीक है, 15 जून को मनाया गया है वैश्विक पवन दिवस। ठीक है, तो अगले आगे देखते हैं प्यारे दोस्तों, तो आगे देखते हैं प्यारे दोस्तों क्या होता है अभी।
अगला क्वेश्चन है प्यारे दोस्तों हमारा, उत्तर भारत का पहला बम्बू विलेज कहाँ बनेगा? उत्तर भारत का पहला बम्बू विलेज कहाँ बनेगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गढ़वाल, जो कि हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, यानी कि हिमाचल प्रदेश के गढ़वाल में बनेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, परिवार परिवार प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 कब मनाया गया है? अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन हमारा, परिवार प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 16 जून को, ठीक है दोस्तों, 16 जून को। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 31 मई को, ठीक है दोस्तों। उससे अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021-22 में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? क्वेश्चन क्या है हमारा, फिर से देखो, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में 2021-22 में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा काजोल सरगर ने, ठीक है, काजोल सरगर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, वैश्विक मातृ पितृ दिवस 2022 कब मनाया गया है? जो वैश्विक है माता और पिता दिवस यानी कि मातृ और पितृ दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा 1 जून को, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, पंजाब एंड सिंध बैंक में नए एमडी और सीईओ कौन बना है? जो पंजाब और सिंध बैंक है उसका नया एमडी और सीईओ कौन बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा स्वरूप कुमार शाह, ठीक है, स्वरूप कुमार शाह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, समुद्र तटों की सुरक्षा के लिए बीच विलेज नामक मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? जो समुद्र तट है उनकी सुरक्षा के लिए बीच विजिल है नामक ऐप किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत ने ये ऐप लॉन्च करवाया है और ये कौन है? ये गोवा का मुख्यमंत्री है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व की पहली नैनो तरल यूरिया संयंत्र का कहाँ पर उद्घाटन किया है? यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व की पहली नैनो तरल यूरिया संयंत्र का कहाँ पर उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा गांधीनगर, गुजरात में। गुजरात के गांधीनगर में इसका उद्घाटन किया है प्यारे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, आईबीएम महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? ठीक है दोस्तों, तो क्या है क्वेश्चन हमारा, आईबीएम महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा तुर्की। तुर्की देश शीर्ष पर रहा है। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आईपीएल के इतिहास में 700 चौके लगाने वाला पहले खिलाड़ी कौन बना है? जो आईपीएल है हमारा उसमें 700 चौके लगाने वाला पहला खिलाड़ी कौन बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शिखर धवन। तो प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।